रिसपपंद के चोटिल होने के बाद इन खिलाडियों को मिला मौका पूरी खबर जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें साल 2023 का आगाज हो चुका है भारतिय टीम साल की पहली सिरीज स्रिलंका के खिलाब खेलेगी आगामी 3 जन्वरी को मौंबई में इन दो टीमों के बीच पहला टी-20 मैच खेला जाएगा टी-20 सिरीज में धुरंदर आल राउंडर अर्दिक पांडिया टीम इंडिया की कमान समालेंगे या उनके लिए तो एहम सिरीज है ही साथ ही अन्य कुछ खिलाडियों के लिए भी या बेहद महत्पूर्ण है कि वो ऐसा प्रभाव छोड़ने ताकि सिलेक्टर किसी भी तरह नचर अंदाज ना कर सके भारतिय टीम स्रिलंका के खिलाब 3 जनूरी से टीटन्टे स्रीज खेलेगी इस स्रीज में 3 मैच खेले जाएंगे इस स्रीज के लिए केरल के संजु सैंसन को टीम इंडिया में सामिल किया गया है पुरी संभावना है कि कप्तान पांडिया उन्हें प्लेइंग 11 का हिस्सा भी बनाएंगे ऐसे में उनके पास बड़ा मौकर हैगा कि वा सीरीज में अच्छे प्रदर्शन की वदावलत टीम में अपनी जगा सुनेश्चित करें रिसापंद के चोटिल होने के बाद संजु सेंसन बतोर बिकट कीपर चुने जा सकते हैं संजु के पास अनभौ है और आप आईपियल में कप्तानी के साथ साथ बिकट कीपर की जिम्मेदारी भी संभाल चुके हैं हाला कि इसान की सन भी एक बिकट कीपर की भूम का निभा सकते हैं जो जारकन की टीम में इसी जिम्मेदारी में होते हैं